हेलो एव्रीवन वेलकम टो माई चैनल सुगा इसा जम लोग आपर सौल करेंगे क्लास ने अरे सब्सक्राइब की बुक्स नियु एडिशन से चाप्टर फो क्वाडिटिक एक्वेशन की एक्सराइज फोरेगा कोशन नंबर 51 52 53 54 जो आइस बहुत ही इजी कोशन है और बहुत ज़्यादा है वीडियो को अच्छे से देखिए समझ लीजिए सारी कोशन देख लीजिए जिसे एक्जाम में कोई भी पाब्लम ना आए एक्जाम में मौसली इस्टाप्टर से कोशन आते ही आते हैं आपको चैनल पर अविलिबल किया जा रहे हैं आपने सब्सक्राइब कर देंगे इस कोशन को सौल बहुत इजी है इससे पहले भी हम इस कोशन सौल करते हुए हैं आप देखते हैं कि आपको एक्वेशन देदी ठीक है दोनों साइड आप देख रहे हैं 2a स्क्राइब प्लस 5ab प्लस 2b स्क्राइब या तो एक्वेशन को किसी फॉर्म में लीजिए या इनका फैक्टर कर लीजिए ठीक है अगर हम इन दोनों टर्म की मल्टिप्लाई करते हैं तो क्या बनता है 4a²b² बनता है तो 4a²b² के फैक्टर कर लीजिए कि आपका क्या आए 5ab आजाए तो अगर हम 4ab और प्लस a,b कर दे तो क्या हो जाएगा 5ab हो जाएगा राइट हो So, यहाँ पर पहले हम इदर अज़ाफ कर लेते हैं 2A square plus 4AB plus AB plus 2B square So, यहाँ से आपका 2A को मन तो A plus 2B यहाँ से आपका क्या को मन आ जाएगा? B आ जाएगा So, A plus 2B that means 2A plus B into A plus 2B यह दोनों इसके क्या आ गए? Factor आ गए It means हम इस equation को लिख सकते है 9X square minus 9A plus B into X plus आगे guys 2A plus B into A plus 2B equals to 0 अब हमारा जो 2A plus B into A plus 2B आता है ठीके? यह आपकी equation हो गए इसको किस से multiply कीजिए? 9 से कीजिए ठीके? क्योंकि C और जो आपकी A coefficient, X square की coefficient की term 9 है इन दोनों को multiply करते हैं इनके इनके ऐसे vector करते हैं कि क्या है आपका 9A plus 9Bi अब हमें क्या करना है? सबसे पहले इनको multiply कर लीजिए तो guys क्या होगा? multiply अगर हम कर लेते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं? इन दोनों को हम ऐसे vector करने हैं कि area subtract करने पर क्या है? आपका 9A plus 9Bi तो हम 9 को क्या लिख सकते हैं? C into C भी लिख सकते हैं इसमें भी दोनों में कर देते हैं guys, A की आपका bracket में values हैं तो अलग-अलग करेंगे C into 2A plus B into C into A plus 2B तो 6A plus 3B into 3A plus 6B अब अगर आप आगे भी multiply करेंगे तो वो ही आएगा, देखें 2A की A में करेंगे तो 2A square और 2A square की 9 में करेंगे तो 18A square अब देख लीजिए 6A की 3 में A करेंगे तो क्या आएगा 18A square आएगा तो क्योंकि product में हैं इसलिए आप दोनों उससे multiply नहीं करेंगे अगर आपका plus में होता तो आप 9 की इस term से भी multiply करते इस में भी करते हैं, या subtraction में होता तो दोनों term से करते हैं but multiplication में तो किसी भी एकसर कर लीजिए या फिर इस तरीके से factor करके हम ऐसे multiply कर सकते हैं अब आपको 9A plus 9B लाना है तो या तो plus कर दीजिए तो plus कर दीजिए तो कितना हो जाएगा आप 9A and 9B लीजिए तो बहुत easy हो गया तो 9A plus B आ गया, that means इस दोनों term को plus कर दीजिए so 9X square minus इस पूरी term के replacement में हम यह term put कर देते हैं ठीके, so 6A plus 3B plus 3A plus 6B, right and bracket clause and यहाँ पर X, क्योंकि इस पूरी term के replacement में हमारी यह term आई है plus 2A plus B into A plus 2B equals to 0 so guys, यही basic concept था अगर आपको इतना समझा गया, तो आप तो motion easily solve कर लेंगे इसके factor कर लिए, यह आपको समझा गया, अब इसके factor करने थे कि हमारा 9A plus B आ आई, and 9 की हम multiply कर दी, क्योंकि इसकी और इसकी हम इन दोनों के multiply करते हैं तो ऐसे factor किये कि 9A plus B आए, तो हमने 6A plus 3B and 3A plus 6B दोनों को add किया, तो हमारे यह value आ जाती है, now, अब solve करते हैं, 9X square minus 6A plus 3B into X, guys, यहां से दोनों से C common आ जाएगा, yes, तो यहां पर क्या रह जाएगा, 2 रह जाएगा, right, तो C हमने common ले लिया, plus, यहां से भी C common आ जाएगा, yes, सबसे पहले sign का भी दिया हम रखना है, plus, minus, minus, तो यहां किसका sign आएगा, minus का आएगा, now, 3 common ले लिया, तो A plus 2B and into X, plus 2A plus B into A plus 2B equals to 0, so, now, common लेते हैं, क्या common आ रहा है, 3X common आता है, तो 3X minus 2A plus B, now, यहां से क्या common आ जाता है, minus A plus 2B को मन आ जाएगा, so, A plus 2B आपने common ले लिया, ब्रैकेट में कहरा जाता है, 3X minus plus minus and 2A plus B equals to, यह दोनों term सेम है, yes, सेम है, so, 3X minus 2A plus B into 3X minus A plus 2B equals to 0, right, दोनों term को individually 0 केकवल पुट करेंगे, so, 3X minus 2A plus B को 0 केकवल पुट करते हैं, तो 3X equals to, इस side यह term minus में है, तो right side में जाएगे, तो plus में हो जाएगे, 2A plus B, so, X equals to 2A plus B upon 3, now, 3X minus A plus 2B equals to 0, so, 3X equals to A plus 2B, X equals to A plus 2B upon 3, right, so, guys, इस तरीके से दो फैक्टर आपके आ जाते हैं, these are the solution of this equation, clear है, समझ आया, वीडियो लाइक नहीं किये, so, जल्दी से कीजिए हो, comment कीजिए है, समझ आ गया, इस सरीके से, guys, हम question को solve कर सकते हैं, and अब यह rough work हम लोग remove कर देते हैं, यहां से, okay, so, आईए question number 52 solve कर लेते हैं, now, question number 52 भी बहुत easy सा question है आपका, ठीके, and अधर आप लोग करेंगे, then, सभी question solve कर सकते हैं, easily, अब यहां पर हम देखते हैं, 16 upon x minus 1 equals to 15 upon x plus 1 दिया है, कैसे करेंगे, guys, आप देख रहे हैं, इसके upon में x है, इसके upon में x plus 1 है, and यह 1 as it is है, इसको right side ले जाहिए, x वाली term एक side ले आते हैं, जब से पहले, ठीक है, x is not equals to 0 minus 1, यह भी आपको दिया हुआ है, तो 16 upon x, इधर यह value plus में है, इस side में आईगी, तो negative में हो जाएगी, 1 यहां पर negative में है, right side में जाएगा, तो plus में हो जाएगा, आप क्या कीजिए, दोनों को LCM लेजिए, सबसे पहले, तो x into x plus 1, तो 16 into x plus 1 हो जाएगा, and minus 15x हो जाएगा, equals to 1, LCM लेना आप सभी से आता है, easily, now, 16x plus 16 minus 15x upon x square plus x equals to 1, जिसके upon में कुछ नहीं होता, क्या होता है, 1 होता है, so cross multiply कीजिए, 16 में से 15x minus जाएगे, तो 16x में से 15x जाएगे, तो x बचेगा, x plus 16 upon x square plus x equals to 1 upon 1, अब cross multiply कीजिए, यहाँ पर हमने नहीं किया, पहले इसको solve कर लिया, now, x plus 16 equals to x square plus x, ठीके, now, यह पूरी term हम लोग right side ले जाते हैं, x square plus x, और यह भी right side ले आते हैं, minus x minus 16 equals to 0, ठीके, तो यह x से x cancel, that means x square minus 16 equals to 0, right now, आप जानते हैं, x square minus 16 equals to 0 के आ गया, ठीके, यह पूरी term guys, हम एक side ले आते हैं, तो right side ले जीरो के इकवल आ गया, अब इसको क्या लिख सकते हैं, x square minus 4 square equals to 0, so, a square minus b square का formula apply करेंगे, तो x minus 4 और x plus 4 equals to 0, ठीके, तो x minus 4 को 0 के इकवल पूट करेंगे, so, x equals to 4, x plus 4 को 0 के इकवल पूट करेंगे, तो x equals to minus 4, और guys, इसको solve करने का एक और तरीका है, यहां से जब आप देखेंगे, ठीके, यहां से जब आप देखते हैं, तो directly x square minus 4 square है, तो x square equals to क्या हो जाएगा आपका, right side जाएगा, 4 square की आएगा, ठीके, तो जब हम लोग root करेंगे, so, x square का root करेंगे, तो 4 square, now, directly आप पता है, root हटाते हैं, तो plus minus में value आती है, that means plus minus 4 आएगी, तो x की एक बार value plus 4, एक की value minus 4, तो same यहां पर भी यह answer आ रहा है, कोई भी strength इस तरीके से करना चाता है, तो ऐसे कर सकता है, इस तरीके से करना चाता है, तो ऐसे कर सकता है, दोनों से ही answer same आएगा, solution बिलकुल same रहेगा, and these are the solution of this equation, इस तरीके से guys, कोई भी question हो easily solve कर सकेंगे, वीडियो समझ आईए, अभी तक भी like नहीं किया, जल्ली से कीजिए, comment कीजिए, समझ आगया, now question number 53 and 54 solve कर लेते हैं, now friends, question number 53 and 54 is given that, 4 upon x minus 3 equals to 5 upon 2x plus 3, where x3 is not equals to 0 and minus 3 upon 2, and same question number 54 is given, now question number 53 solve करते हैं, so same जैसे हमने 52 solve किया है, so guys, इसके upon में x की term नहीं है, तो इसको right side ले आएंगे, x वाली term को, एक side लेते हैं, so 4 upon x, ये plus में है, तो right side में आके minus में आ जाएगी, 5 upon 2x plus 3, and equals to minus में है, तो right side में जाएगी, plus में हो जाएगी, so दोनों में से LC हम ले लेते हैं, x into 2x plus 3, now 4 में किसकी multiply हो जाएगी, 2x plus 3 की minus, and यहां पर 5x equals to 3, right, now solve करते हैं, 4 2 is a 8x, 4 3 is a 12, minus 5x upon, यहां पर multiply करेंगे, 2x square plus 3x equals to 3, अब guys, आप solve करेंगे, तो 8 में से 5 minus हो, गतो कितना रह जाएगा, 3x plus 12 upon 2x square plus 3x equals to 3, जिसके upon में कुछ नहीं होता, 1 होता है, so cross multiply कीजिए यहां से, क्या आएगा, 3x plus 12 equals to 3 to the 6x square plus 3 to the 9x, now, यह term right side ले आएगे, तो 6x square plus 9x minus 3x minus 12, and इस side कुछ नहीं रहेगा, तो 0 हो जाएगा, right, now solve कीजिए, 6x square and plus 9 में से 3 गए, 6x minus 12 equals to 0, ठीके, so यहां पर देखते हैं, 6x square plus 6x minus 12 equals to 0 आगया, आप देखेंगे, पूरे में से आपका 6, आजाता है, so x square plus x minus 2 equals to 0 की, यह right side upon में, जब डिवाइड में चला जाएगा, 6 यहां से, तो किसी को भी 0 को किसी से भी डिवाइड करें, तो 0 ही आता है, now do the factor of this equation, x square plus x minus 2, so 2 1s are 2, now 2 के ऐसे factor, कि आप अप अड़ करें यह, यह ब्रॉक्त करें, तो 1 आए, so 2 minus 1 equals to 1, that means x square plus 2x minus x minus 2 equals to 0, so remove this, now x into common लेंगे, x plus 2, here what will come minus 1, then here will be x plus 2 equals to 0, at the both side x plus 2 is common, so x plus 2 and in the bracket it will be x minus 1, so now put these values equals to 0 individually, so when we put x plus 2 equals to 0, then x will be minus 2 and when we put x minus 1 equals to 0, then x equals to 1, right, so these are 2 solution of this equation or you can say these are the roots of the equation or we can say these are the zeros of the polynomial of the equation, so इस तरीकिसे, question number 53 is solved, now question number 54 is given that 3 upon x plus 1 minus 1 upon 2 equals to 2 upon 3x minus 1, same we will do here, put the x value, जो आपकी एक्स्रम वाली वाली वाल्यूस है, उनको एक्साइट and then बाक्की values एक side put कर लेंगे so 3 upon x plus 1 and minus 2 upon 3x minus 1 equals to 1 upon 2 1 upon 2 here minus sign then when we move right side sign will be changed it will be positive so take the LCM x plus 1 into 3x minus 1 so 3 into 3x minus 1 minus 2 into x plus 1 equals to 1 upon 2 now solve this equation 3 3 is a 9x minus 3 minus 2x sign का स्पेशल द्यान लेंगे minus plus minus 2 upon multiply this 3x square firstly we will multiply x to both the term 3x square minus x plus 3x plus minus minus 1 equals to 1 upon 2 now solve this equation 9x minus 2x will be 7x minus 3 minus 2 both are same sign so minus 5 now 3x square minus x plus x different sign then subtraction होगा so plus 3x and minus x sign values positive sign वाली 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 है so sign will be positive 2x minus 1 equals to 1 upon 2 do the cross multiplication so 14x minus 10 equals to 3x square plus 2x minus 1 now solve this equation put these values at the right side or left side एक side move कर लेंगे then we move right side so 3x square plus 2x minus 1 and यहां से यह value जब राइट side जाएंगी so sign change हो जाएगा 14x and इधर minus 10 में है तो plus 10 and right side में क्या राचाएगा? 0 राचाएगा now solve this 3x square plus 2x minus 14x then what will be minus 12x plus 10 and minus 1 so what will be plus 9 equals to 0 sign especially यहां राचाएगे 10 values आपकी ग्रेट है so इसका sign positive है so will be positive sign here negative value is greater है then sign will be negative right so 3x square minus 12x plus 9 equals to 0 so here you see what the value is common 3x square you can take the common so x square minus 4x plus 3 equals to 0 यह common आप चाहे तो ले सकते हैं otherwise ऐसे भी solve कर सकते हैं but अगर आप common लेंगे then easily easily इसको solve कर सकेंगे so guys 3 product में है right side में जाएगा तो किसमें चला जाएगा value divide में चले जाएगे आपकी value 0 upon 3 and 0 को किसी भी digit से divide करें तो 0 ही आता है so especially इस इसकर हाँ रखेंगे now factor करेंगे 3 है and inside 1 है 3 into 1 that means 3 so 3 की as a factor that की 4 आए so 3 बन्सा 3 3 plus 1 क्या होता है 4 होता है and 3 बन्सा 3 होता है means multiply करे तो 3 आए और add करे तो add यह subtract करे तो 4 आए so x square minus 4 को क्या होता है 3 plus 1 into x plus 3 equals to 0 it means x square minus 3x minus x plus 3 equals to 0 now solve the equation x will be common so here x minus 3 what will be common here there is nothing that means we will take minus 1 so minus minus plus x minus plus minus 3 equals to 0 so at the both side x minus 3 is common so x minus 3 is common that what will be remaining x minus 1 equals to 0 put these values equals to 0 individually so when we put x minus 3 equals to 0 then x will be c because here sign is negative and when we move right side sign will be positive now when we put x minus 1 equals to 0 then it will be x equals to 1 that means these are the solution of the equation it means x equals to 3 and x equals to 1 are the solution of the equation are the roots of the equation are the 0s of the polynomial so this is the question we can solve the problem if you have understood the video icon please learn and comment if you have understood so we will see in the next video bye bye take care thank you for the next video please do not forget to share the video so please do not forget to share the video